क्या आप लोग भी pregnancy प्लान कर रहे हैं और आपको भी ये क्वेश्चन रहता है कि सप्ताह में कितनी बार relation रखें जिससे जल्दी pregnancy के चांसेस बढ़ जाए, या फिर महीने में कौन से ऐसे दिन होते हैं जहां पर relation रखना ज़रूरी है जिससे pregnancy के चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये रहता है कि एक बार relation रख देते हैं, स्पर्म बॉडी के अंदर चला गया, उसके कितने दिन तक स्पर्म अंदर जिंदा रह सकता है, या फिर दूसरे वर्ड्स में हम ये बोल सकते हैं कि दो relation के बीच में कितना गैप रखना चाहिए, मैक्सिमम कितना गैप वहाँ पर चलेगा, जब तक relation ना रखे तो भी pregnancy के चांसेस बने रहेंगे। यानी कि आज relation रखा, फिर 3, 4, 5, 6 कितने दिन तक हम relation नहीं रखेंगे तो चलेगा। कभी कभी लोग ये बोलते हैं कि अल्टरनेट डेज relation रखने से pregnancy के चांसेस बढ़ जाते हैं। आइडियली तो ये ठीक रहता है क्योंकि एक दिन छोड़ के एक दिन relation रखने से वहाँ पर pregnancy के चांसेस बढ़ते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली कभी कभी ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। relation रखने की वहाँ पर कभी कभी चांसेस नहीं होते, कभी थकान की वजह से, कभी काम की वजह से, कभी कहीं बाहर जाना हुआ तो एक दिन छोड़ के एक दिन relation मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में कितने दिन का गैप बीच का वहाँ पर चल जाएगा, यानी कितने दिन relation नहीं रखेंगे तो भी pregnancy में कोई दिक्कत नहीं आएगी। दूसरा क्वेश्चन ये रहता है कि वहाँ पर यदि साइकिल इरेगुलर है, यानी कि कभी कभी साइकिल 25 दिन पे आई, कभी 28 दिन पे आई, कभी 32 दिन पे आई, तो वहाँ पे ओव्यूलेशन कब होगा। यदि बिल्कुल इरेगुलर है, यानी कि जब दवाई लेते तब पीरियड आता है, या फिर जब उसको वहाँ पर हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से 2 महीने की, 3 महीने के, 4 महीने के गैप में पीरियड आता है, तो ऐसे में ओव्यूलेशन डे कैसे डिसाइड करें, या फिर हम बोल सकते हैं कि relation रखने के डेज कैसे डिसाइड करेंगे वहाँ पर। या फिर आपको यदि ये पता चल जाता है कि अंडा आपके अंदर कब रिलीज होता है, कब ओव्यूलेशन होता है और अंडा कितने दिन अंदर रहता है, तो प्रिसाइसली पूरे महीने में यदि 2 दिन भी आप relation रख देंगे तो भी pregnancy रुक जाएगी। तो वो कौन कौन से ऐसे सिम्टम बॉडी आपको बताती है कि आज अंडा रिलीज़ हुआ है, आज ओव्यूलेशन हुआ है, और यदि आप उस दिन को कैच कर पाते हैं, उस दिन को आइडेंटिफाई कर पाते हैं, तो उसी दिन यदि relation रखेंगे, बाकी के पूरे महीने relation नहीं रखेंगे तो भी वहाँ पर pregnancy के चांसेस उतने ही रहते हैं जितने एक दिन छोड़ के एक दिन आप ज़्यादा दिन तक relation रखते हैं। तो यहाँ पर relation कितनी बार रखा ये ज़रूरी नहीं होता है, कितने दिन रखा ये ज़रूरी नहीं होता है, ज़रूरी होता है किस दिन पे आपने relation रखा है। तो यदि आपको ओव्यूलेशन डे पता नहीं चलता है तो आज ये वीडियो डिटेल में आखिर तक देखते रहिएगा। आपको हम प्रिसाइज डेज बताने वाले हैं, प्रिसाइज डेज कैसे सिलेक्ट करें, relation रखते समय पे क्या क्या सावधानियां रखें, relation रखने के बाद क्या सावधानियां रखें, ये सारी बातें इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड। आखिरी तक जुड़े रहिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं, सप्ताह में कितनी बार कब कब relation रखें और relation रखते समय और relation रखने के बाद में आप क्या क्या सावधानियाँ रखेंगे जिससे pregnancy जल्दी से रुक जाएगी। जनरली ऐसा माना जाता है कि पीरियड के बीच के डेज में, यानी कि यदि 28 दिन की साइकिल है तो 14 डे पे आपका ओव्यूलेशन होगा।
अब वहाँ पर यदि आपकी साइकिल शॉर्ट है या फिर लेंथी है, यानी कि 22-23 दिन में पीरियड आ जाता है या 40 दिन में पीरियड आता है, तो ऐसा होता नहीं है कि बीच के दिन में वहाँ पर ओव्यूलेशन होता है। जनरली यदि आपकी साइकिल रेगुलर है तो उसमें ल्यूटियल फेज यानी कि ओव्यूलेशन के बाद का जो डेज रहता है वो फिक्स रहता है। 14 दिन वहाँ पर फिक्स है, यानी कि आज ओव्यूलेशन हुआ तो उससे 14 दिन में या तो वहाँ पे pregnancy कंफर्म हो जाएगी या फिर वहाँ पर आपका पीरियड आ जाएगा। तो यदि आपकी साइकिल रेगुलर है तो आपको ये गलतफहमी में नहीं रहना है कि बीच के डेज ही वहाँ पर रहते हैं। आपको वहाँ पर आपकी जो साइकिल है, चाहे फिर वो 22 दिन की हो या 26 की हो या 28 की हो या फिर 35 की या 40 की, उसमें से 14 माइनस करना होता है और वो 14 दिन माइनस करने के बाद जो दिन आपके पास आया है उस डेज के आसपास रिलेशन रखने से आपके pregnancy के चांसेस बढ़ जाएंगे। अब हम आपको ये आगे समझाएंगे कि आपको वो कैसे कैलकुलेट करना है, लेकिन यहाँ पर ये गलती बहुत ज़्यादा लोग कर देते हैं कि यदि बीच के दिनों में रिलेशन रख देते हैं, बाकी के दिन में रिलेशन नहीं रखते हैं, जो कि ओव्यूलेशन डेज होता है वो मिस हो जाता है। और कभी कभी बॉडी साइन सिम्टम भी बताती है, लेकिन उसको ये डर लग जाता है कि चलो इस दिन पे रिलेशन रखने से मेरी pregnancy रुकी होगी और वो निकल जाएगी, तो कभी कभी ओव्यूलेशन डे बॉडी उसको बताती है, फिर भी वो उस दिन पे रिलेशन रखने से डरते हैं और नहीं रखते हैं और वहाँ पर मिस हो जाने से pregnancy के चांसेस कम हो जाते हैं। और दूसरी क्वेरी ये आती है कि क्या इरेगुलर साइकिल है, यानी कि कब उसको पता ही नहीं है, जब दवाई लेते तब भी पीरियड आता है, या 3 या 4 महीना या 2 महीना या 1 महीना, कुछ उसको पता ही नहीं, फिक्स नहीं, तो क्या ऐसे में pregnancy रुकेगी? तो हमारा जवाब होगा ना। ऐसे में pregnancy रुकना थोड़ा सा इम्पॉसिबल है, क्योंकि वहाँ पर ओव्यूलेशन आपके अंदर नहीं हो रहा है और जब तक ओव्यूलेशन नहीं होगा तो pregnancy कैसे रुकेगी। चाहे आपकी साइकिल वहाँ पर 2 महीना 3 महीना लेकिन फिक्स साइकिल हो तो ओव्यूलेशन होने के चांसेस होते हैं। और यदि आपकी ऐसी टेंडेंसी है कि जब दवाई लेते तब भी पीरियड आता है, तो ऐसे में आपकी pregnancy रुकना थोड़ा सा मुश्किल है। उसमें सबसे पहला स्टेप आता है आप वहाँ पर अपने पीरियड को रेगुलर करें। वहाँ पर 40 दिन पे ही सही, लेकिन हर महीने अपना पीरियड आना चाहिए। और उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, उसके लिए होम रेमेडीज आप अप्लाई कर सकते हैं, होम्योपैथी दवाइयाँ ले सकते हैं। होम्योपैथी दवाइयाँ वहाँ PCOD में बहुत ही अच्छे से हेल्प करती है। वहाँ पर कितने भी रेगुलर पीरियड हो, पीरियड भी रेगुलर हो जाते हैं, 2-3 महीने में pregnancy भी कंसीव हो जाती है। तो यदि रेगुलर साइकिल है तो पहले उसको आप साइकिल को रेगुलर करो, ठीक करो, उसके बाद वहाँ पर ओव्यूलेशन होगा और pregnancy रुकेगी। दूसरा क्वेश्चन ये रहता है कि क्या डेली रिलेशन रखने से pregnancy जल्दी रुक जाएगी? तो ये सब बिल्कुल ज़रूरत नहीं है डेली रिलेशन रखने की। यदि आपको हम ये बताएंगे कि आपको 8 से 20 या 22 तक डेली रिलेशन रखना है तो जो मेन डेज होंगे वो छूटने की संभावना बढ़ जाएंगी, क्योंकि एक लेवल पे आप थक जाएंगे या बोर हो जाएंगे या फिर आपको रिलेशन रखने की इच्छा ही नहीं होगी। तो डेली रिलेशन रखना बिल्कुल ज़रूरी नहीं होता है। आप एक दिन छोड़ के एक दिन रिलेशन रखेंगे, 2 दिन छोड़ के एक दिन रिलेशन रखेंगे तो भी चलेगा। हाँ, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यदि आपके हस्बैंड के जो रिपोर्ट है, सीमेन एनालिसिस है, स्पर्म का जो रिपोर्ट है वो नॉर्मल है, तो यहाँ पर एक बार स्पर्म बॉडी में जाए उसके बाद वो वहाँ पर 3 या 4 दिन जिंदा रह पाता है। अब आपने रिलेशन आज रखा, फिर 2 या 3 या 4 दिन तक रिलेशन नहीं रखेंगे तो भी चल जाएगा, क्योंकि स्पर्म अंदर है, अंडा रिलीज होगा, स्पर्म मिल जाएगा और वहाँ पर pregnancy रुक जाएगी। तो मैक्सिमम आप 3 दिन का गैप भी कर सकते हैं, यानी कि आज रिलेशन रखा, 3 दिन तक एक बार भी रिलेशन ना रखे, कहीं बाहर जाना हुआ, मन नहीं है, कुछ भी हो, 3 दिन का गैप आप वहाँ पर करेंगे चल जाएगा। 3 दिन के बाद फिर से रिलेशन रख दो। और ये कहाँ पर काम आता है, यदि आपकी इरेगुलर साइकिल है, जैसे मैंने आगे बताया था आपको इरेगुलर साइकिल होती है, यानी कि 40 दिन, 50 दिन, 60 दिन फिक्स नहीं है कब आए, तो ऐसे में आप क्या करो, एक दिन रिलेशन रखो, 3-4 दिन रिलेशन ना रखो, फिर एक दिन रिलेशन रख दो, फिर 2-3 दिन ना रखो। इस तरह से आप वहाँ पर रिलेशन रखते रहेंगे तो कितनी भी इरेगुलर साइकिल हो उसमें भी pregnancy रुकते हमने देखी है। तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं कि रिलेशन की जो फ्रिक्वेंसी है वो 3-4 दिन पर सेट कर दीजिए, तो इरेगुलर साइकिल में भी pregnancy रुकने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब बात करते हैं कि प्रिसाइज डेज हम आपको समझा देते हैं कि किस तरह से आप काउंट करेंगे। चलिए, यदि आपकी 28 दिन की साइकिल है तो उसमें से आप 14 माइनस करेंगे तो 14 डे के आसपास आपको वहाँ पर ओव्यूलेशन की संभावना है। तो आपको रिलेशन रखना है 12 से लेकर 16 के बीच में। यदि वहाँ पे रिलेशन रख देंगे आराम से pregnancy रुक जाएगी। इसी तरह से यदि आपकी साइकिल 32 या 33 या 34 दिन की है तो आप क्या करेंगे, आप 32 में से 14 माइनस करेंगे यानी कि 18 दिन। 18 दिन पे आपका ओव्यूलेशन होने की संभावना है, तो आप रिलेशन रखेंगे 14 से लेकर 22 के बीच में। वहाँ पर 2-3 दिन आगे पीछे यदि आता है, यानी कि 30 दिन में आ जाता है या कभी कभी 36 दिन में आता है, तो भी आप उस तरह से रिलेशन रख देंगे, pregnancy की संभावना बढ़ जाएंगी। यदि इसी तरह से आपकी साइकिल है 40 दिन की, 40 दिन पे यदि आपको वहाँ पर पीरियड आते हैं 40 दिन, 42 दिन, 44 दिन, तो आप किस तरह से रिलेशन रखेंगे, तो आपकी ओव्यूलेशन की संभावना होती है 26 दिन के आसपास। तो आप 22 से लेकर 30 या 32 तक रिलेशन रख देंगे, एक दिन छोड़ के एक दिन या 2 दिन छोड़ के एक दिन, तो भी वहाँ पर pregnancy की संभावना बढ़ जाएंगी। यहाँ पर हमने आपको समझा दिया है आपको किस तरह से काउंट करना है। आप अपनी साइकिल होती है उसको एक बार पिछले 6 महीने की डेट तो आपको याद होगी, उसमें से इस तरह से फिक्स कीजिए डेज है, उसमें से 14 माइनस कीजिए, उसके 4-5 दिन आगे 4-5 दिन पीछे आप रिलेशन रख दीजिए। आपका ओव्यूलेशन पीरियड उसी टाइम पे होगा, आपको किट में चेक करने की या फॉलिकुलर स्टडी कराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और यदि उसमें फिर दूसरी दिक्कत ये आती है कि अंडा अपने आप बनता नहीं है या बन जाता है तो अपने आप फूटता नहीं है, तो ऐसे केसेस में आपको फॉलिकुलर स्टडी कराने की ज़रूरत रहती है, आपको सजेस्ट किया जाता है। यदि आप वो ना करना चाहे तो उसके लिए भी होम्योपैथी दवाएं बहुत अच्छे से काम करती है, चाहे PCOD की वजह से हो या लो AMH की वजह से हो, अंडे ग्रो नहीं कर रहे हैं तो उसके लिए होम्योपैथी दवाइयाँ बहुत अच्छे से काम करती है। ओव्यूलेशन अपने आप हो जाए यानी कि अंडा अपने आप फूट जाए, उसके लिए इंजेक्शन की ज़रूरत ना पड़े, उसके लिए भी होम्योपैथी दवाएं बहुत अच्छे से काम करती है। इसी तरह से अभी आपकी बॉडी भी कुछ आपको सिम्टम दिखाएगी, यानी कि आपकी बॉडी खुद आपको बोलेगी आज ओव्यूलेशन डे है, तो वो आप कैसे ऑब्जर्व करेंगे, कुछ सिम्टम आपकी बॉडी बताएंगी। जैसे कि सबसे पहला सिम्टम होता है आपके टेम्परेचर में थोड़ा सा बढ़ाव आना।
अब उसको बेजल बॉडी टेम्परेचर भी आप डेली घर पे मेजर कर सकते हैं। सुबह में उठिए, आपको उठने के तुरंत पहले ये काम करना है। आज आपने उठने के बाद लिया, फिर ब्रश किया दूसरे दिन, उसके बाद टेम्परेचर मेजर किया, तो यहाँ पर वो नहीं चलेगा। सुबह उठते ही बेड के नीचे पैर रखने से पहले ही आपको अपना टेम्परेचर मेजर करना है। बेजल बॉडी टेम्परेचर बहुत अच्छी मेथड है, बिना किसी खर्चे के आप घर पे बैठे ही अपना ओव्यूलेशन डे प्रिसाइसली जान सकते हैं। तो जिस दिन ओव्यूलेशन होगा उस दिन आपका टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ेगा, 1 सेल्सियस जितना बढ़ जाएगा। अब उस दिन वो टेम्परेचर बढ़ेगा और वो आपको नेक्स्ट पीरियड की साइकिल तक स्टेबल रहेगा। जिस दिन ड्रॉप होगा उस दिन आप समझेंगे कि 1-2 दिन में पीरियड आ जाएगा। यदि वो ऐसे ही बढ़ा हुआ रहता है तो आपकी pregnancy कंफर्म हुई है, वो भी उससे जान सकते हैं आप। तो बेजल बॉडी टेम्परेचर से आप जान सकते हैं आपका ओव्यूलेशन हुआ है या नहीं हुआ है। दूसरा सिम्टम है आपका म्यूकस। म्यूकस जो रहता है वो वहाँ पर स्लाइमी हो जाता है, स्लिपरी हो जाता है। उसको आप दो उंगली में इस तरह से खींचेंगे तो वहाँ पर वो बीच में टूट नहीं जाएगा, थ्रेड बन जाएगा। अब कभी बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि मुझे थ्रेड टेस्ट नहीं हो पाता है या मुझे इतना म्यूकस डिस्चार्ज आता ही नहीं है या पूरा महीना ड्राइनेस रहती है। लेकिन यदि हाँ मैं किट में चेक करती हूँ या फॉलिकुलर स्टडी कराती हूँ तो वो वहाँ पर आ जाता है, ओव्यूलेशन तो होता है, लेकिन मेरी बॉडी क्यों ये साइन नहीं दिखाती है। तो यदि आपका AMH बहुत ही कम होगा या फिर AMH बहुत ही ज़्यादा होगा तो आपको म्यूकस डिस्चार्ज में थोड़ा सा बदलाव आएगा और वो बिल्कुल ही नॉर्मल है। यदि आपकी बॉडी में ये बदलाव नहीं आता, यानी कि म्यूकस डिस्चार्ज आपको अच्छे से नहीं आता है, तो क्या करेंगे, तो आप अपनी एब्डोमेन में दर्द से पता कर सकते हैं। जिस भी दिन ओव्यूलेशन होता है, चाहे वो राइट में से ओव्यूलेशन हो या लेफ्ट ओवरी में से ओव्यूलेशन हो, उस साइड में आपको थोड़ा सा एब्डोमिनल पेन होगा। वो दर्द कैसा होगा, इलेक्ट्रिक शॉक की तरह होगा, करंट की तरह होगा, आएगा थोड़ी देर रहेगा फिर चला जाएगा। कभी कभी यदि आपको इन्फेक्शन है, अंदर एडेशन है, तो वो दर्द पूरा दिन भी रह सकता है, तो ओव्यूलेशन पेन आपको रहेगा। कभी कभी वो पेन के साथ थोड़ी सी माइनर ब्लीडिंग भी आ जाती है, जिसको ओव्यूलेशन ब्लीडिंग कहते हैं, तो ओव्यूलेशन ब्लीडिंग भी हो सकती है। अब आपको ये पेन का भी पता नहीं चलता है तो क्या करेंगे, क्योंकि कभी कभी पूरा महीना किसी किसी को पेन रहता है या इतनी पेन ज़्यादा होता ही नहीं है कि उसको पता चल पाए, तो आप अपनी सर्विक्स जो रहती है उसकी लेंथ मेजर करेंगे। बच्चेदानी का मुख खुला है या बंद, वो उससे पता कर सकते हैं। बच्चेदानी का मुख ऊपर है या नीचे, उसकी पोजीशन से पता कर सकते हैं। जिस दिन ओव्यूलेशन होगा उस दिन बच्चेदानी का मुख खुला रहेगा और बच्चेदानी थोड़ी सी ऊपर की तरफ चली जाएगी। यदि वहाँ पे pregnancy रुक जाती है तो वो ऊपर ही रहेगी, वो नीचे नहीं आएगी और मुख वहाँ पर बंद ही रहेगा, वो फिर से खुलेगा नहीं। तो इस तरह से आप अपनी बच्चेदानी के मुख से भी पता कर सकते हो ओव्यूलेशन हुआ या नहीं, pregnancy रुकी या नहीं। अब इसमें से कुछ क्वेरी हो, कुछ कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। यदि pregnancy रुकने में कोई रुकावट आ रही हो तो आप हमारी Telephonic appointment booking करवा सकते हैं। Telephonic appointment booking कराने के लिए Whatsapp नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ पर इतना ही कहना है मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और अभी तक Subscrib नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चले फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे बाय।